मुझे ये बताते हुए बहुत हर्ष हो रहा है कि अब हम रेजोनेंस कोटा को लेकर आ रहे हैं आपके शहर सिरसा में। अब आपके बच्चे को अपने सपने को साकार करने के लिए आपसे दूर नहीं जाना होगा, आपको बस जाना होगा खैरका स्थित आरपी सीनियर सेकेंडरी स्कूल के प्रांगण में, जहां पर रेजोनेंस कोटा की फैकल्टी आपके बच्चे को ट्रेन करेगी भविष्य के डॉक्टर और इंजीनियर बनने में। सभी प्रमुख परीक्षाएं जैसे JEE main, JEE advance, NEET UG, AIIMS, international olympiad, NTSE, KVPY, CA, CS, CMA, CLAT, Resonance ने गुणवत्ता और मात्रा दोनों में अच्छे परिणाम देकर खुद के लिए एक नाम बनाया है। अधिक जानकारी के लिए आप डबवाली रोड स्थित RP senior secondary school visit कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पर। अब होंगे सपने साकार। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Sadaknama डॉट कॉम। आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनाव की तैयारियां हरियाणा में शुरू हो चुकी हैं। सभी राजनीतिक दल इन दिनों पूरी तरह से बिजी हैं। अपनी अपनी पार्टियों को जमीनी स्तर पर मजबूत करने के लिए अलग अलग विधानसभाओं का दौरा किया जा रहा है। इसके साथ साथ लोकसभा उम्मीदवारों की भी तलाश की जा रही है और अलग अलग पार्टियों के जो नेता हैं वो इन दिनों नब्ज टटोलने में लगे हुए हैं। सिरसा में पिछले दिनों दीपेंद्र हुड्डा सिरसा जिले में कार्यकर्ताओं की नब्ज टटोलने आए। इस बीच उन्होंने अलग अलग विधानसभा क्षेत्रों में कई बड़े कार्यक्रम भी किए। और चूंकि हर बार ये रहता है कि कांग्रेस में जो है एकजुट करने के प्रयास हैं वो धराशायी रह जाते हैं। दीपेंद्र हुड्डा के साथ भी ऐसा ही हुआ। दीपेंद्र हुड्डा ने सिरसा और रानिया में विधानसभा में जो है कार्यक्रम किए और कई बड़े कार्यक्रम है वो आयोजित भी किए गए। हालांकि इन दोनों कार्यक्रमों को लेकर के कांग्रेस के बड़े नेताओं ने दूरी बनाई रखी। और चूँकि सीधे तौर पे कह सकते हैं कि सैलजा गुट के नेताओं ने दीपेंद्र हुड्डा के कार्यक्रमों से दूरी बनाई रखी और इस बीच जो कुमारी सेलजा के कार्यकर्ता हैं वो रतिया में जाकर के कुमारी सेलजा से भी मिले। उन यानी उनके कार्यक्रम थे रतिया विधानसभा क्षेत्र में, इसलिए वो वहाँ पे जाकर के उन्होंने अपनी हाजिरी दर्ज करवाई ताकि सिरसा में जो कांग्रेसी उनसे ये सवाल ना करे कि वो कहाँ पे थे। वो कुमारी सेलजा से मिलने के लिए रतिया पहुंच गए। यानी कि कांग्रेस में गुटबाजी का ये खेल है वो सीधे सीधे सामने आया। और यहाँ आपको बता दें कि सैलजा गुट के जो नेता हैं वो दूरी बनाते हुए फतेहाबाद जिले के रतिया विधानसभा क्षेत्र में आयोजित कांग्रेस नेता कुमारी सेलजा के पास जाकर के उन्होंने मंच भी साझा किया, जिसमें ये बात तो तय हो गई है कि सैलजा गुट और भूपेंद्र सिंह हुड्डा गुट में आपसी खींचतान जारी है, जिसका नुकसान कांग्रेस को उठाना पड़ सकता है। सिरसा में सिरसा से रतिया पहुंचे पूर्व सांसद चरणजीत सिंह रोड़ी, नवीन केडिया उनमें शामिल थे, गोपीराम चाडेवाल, सतपाल मेहता, पूर्व मंत्री रहे जगदीश नेहरा के बेटे संदीप नेहरा और इसके साथ साथ जो दूसरे यानी कि कार्यक्रम, यानी कि दीपेंद्र हुड्डा के जो कार्यक्रम में जो लोग शामिल हुए उनमें से शिशपाल केरवाला, विधायक अमित सिहाग, एससी सेल के प्रदेशाध्यक्ष डॉक्टर सुशील इंदौरा, भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पूर्व ओएसडी डॉक्टर केवी सिंह, पूर्व विधायक भरत सिंह बेनीवाल, अजय पंडित सहित जिस तरह से आनंद बियाणी हैं, सुभाष जोधपुरिया हैं, अमीर चावला है, हीरा लाल शर्मा है, सुमित बेनीवाल हैं, संतोष बेनीवाल हैं, इस तरह से जो आ, कई बड़े जो कार्य जो नेता हैं, जसवंत कस्वां हैं, ये जो लोग हैं वो दीपेंद्र हुड्डा के साथ दिखे और कुमारी सैलजा के कार्यक्रम में जो लोग वहाँ पे पहुँचे उनकी सूची भी हमने आपको बताई, उनके नाम बताए कि किस तरह से वो वहाँ पे पहुँचे। यानी कि कांग्रेस में सीधे तौर पे कह सकते हैं कि गुटबाजी हावी है, एक साइड भूपेंद्र सिंह हुड्डा गुट है तो दूसरी साइड कुमारी सैलजा गुट है और ये सिरसा लोकसभा क्षेत्र में देखने को मिल रहा है। कांग्रेस नेता दीपेंद्र हुड्डा जहां पार्टी की नींव मजबूत करने के लिए उन्होंने सिरसा का दौरा किया, वहीं उनके कार्यक्रम जो आयोजित करवाकर नेताओं ने भी अपने आप को ये साबित किया कि विधानसभाओं में उनकी जो है मजबूत पकड़ है और वो प्रभावी चेहरे भी हो सकते हैं, विधानसभा में उनको टिकट दिया जा सकता है। जिस तरह से सिरसा विधानसभा में हाल ही में सब शामिल हुए अमीर चावला है, उन्होंने अपना कार्यक्रम किया और अपने आप को एक पंजाबी नेता के रूप में प्रमोट भी किया कि वो पंजाबी नेता के रूप में उनकी छवि है, सिरसा से उम्मीदवार भी हो सकते हैं। इसी तरह से जो है होशियारी लाल शर्मा जो कि 2019 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के उम्मीदवार थे, उसके बाद जो है वो अब जो उनके बेटे हैं राजकुमार शर्मा, उन्होंने भी सिरसा में व्यापारी सम्मेलन करवाया और अपने आप को ये साबित किया कि वो कांग्रेस के चेहरे हो सकते हैं। देर रात को उन्होंने जो है भीड़ भी जुटाई और रानिया में भी जो कि अलग अलग जो कांग्रेस नेता है, चाहे जसवंत कस्वां की बात करें, चाहे विशाल वर्मा की बात करें, उन्होंने कार्यक्रम जो है वो आयोजित किए और जो है दीपेंद्र हुड्डा ने सभी लोगों को एक समान रखते हुए ये कहा कि अब ये जो हरियाणा की जो गठबंधन सरकार है वो ये जा रही है और कांग्रेस की सरकार आ रही है। लेकिन कांग्रेस में सीधे तौर पर जो गुटबाजी है वो जो है खुल करके सामने आ रही है, क्योंकि अलग अलग नेता है वो अलग अलग धड़ों में बटे हुए दिख रहे हैं। आपकी इस वीडियो को लेकर के क्या राय है, आप हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दे सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए ताकि तमाम लोगों तक की जानकारी पहुंचे। बहुत बहुत शुक्रिया।